वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का श्रेया PATHSHALA में। मैं R.P.Pandey आप लोग के लिए लेके आया हूं VVI and board model question. तो अगर आप लोगों ने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए, क्योंकि ऐसे ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस पे आते रहेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का हमारा जो क्वेश्चन है वो Linear Programming का है। मैंने इससे पीछे तीन पार्ट दिया है, जिसमें से पहले के दो पार्ट जो है वो सिर्फ बेसिक कॉन्सेप्ट का है। जो थर्ड पार्ट है उसमें क्वेश्चन नंबर एक इंपॉर्टेंट जो है वो दिया है, और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू जो हमारा प्लस टू का है, जो Linear Programming में आने के चांसेस हैं और जिससे आपको समझना जरूरी भी है, तो मैं इस क्वेश्चन को लिया हूँ। तो ध्यान देंगे, ये क्वेश्चन है हमारा x plus three y is less than equal to sixty, x plus y is greater than equal to ten, x is less than equal to y, x is greater than equal to zero and y is greater than equal to zero. इस क्वेश्चन को हमें सॉल्व करना है, ठीक है। और z is equal to किस पे, तो three x plus nine y पे हमें इसे सॉल्व, इसका मिनिमाइज और मैक्सिमाइज दोनों करना है, यानी कि न्यूनतम और अधिकतम, ठीक है, न्यूनतीकरण और अधिकतीकरण इसका हमें दोनों करना है। तो चलिए निकालते हैं, शुरू करते हैं। आप लोग बेसिक से देख रहे हैं वीडियो तो आप लोग ये समझ चुके हैं हम लोग को सबसे पहला काम क्या करना है, तो इनका ग्राफ बनाना है। इसमें आपकी बार अलग क्या है, तो x is less than equal to y एक इसमें अलग है। चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहला वाला लेते हैं, हमारा क्या है, एक्स प्लस थ्री वाई। यहाँ से हम लोग सोल्यूशन अपना शुरू करते हैं। Okay, x plus three y is equal to sixty. तो सबसे पहले इसका ग्राफ बनाना है, तो इसके ग्राफ के लिए हमें क्या होना होगा, तो इसका टेबल चाहिए। इसका टेबल हम बना लेते हैं। ओके, चलिए यहाँ पे हो गया एक्स, यहाँ पे हो गया वाई। एक्स जब जीरो है तो वाई का वैल्यू कितना हो जाएगा, ट्वेंटी, और वाई जब जीरो होगा तो एक्स का वैल्यू सिक्सटी। ओके, इसके बाद हमारा क्या है, तो नेक्स्ट इक्वेशन लेते हैं। बहुत सिंपल इक्वेशन है, x plus y is equal to ten. Okay, x is equal to x plus y is equal to ten. यहाँ पे भी इसका फिर टेबल बना लेते हैं हम लोग, इसका टेबल बना लेते हैं। चलिए यहाँ पे हो गया एक्स, यहाँ पे हो गया वाई। एक्स जब जीरो है तो वाई का वैल्यू टेन, और वाई जब जीरो है तो एक्स का वैल्यू टेन। बहुत सिंपल है, सिंपली आ गया आसानी से। देखते हैं, दो हो गया, इन इनमें से तो किसी का बनाना है नहीं, ये तो हम लोग डायरेक्ट यहाँ पे बना लेंगे। आइए हम लोग सीधे आते हैं एक्सिस। मैं थोड़ा फास्ट क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि पहले ही तीन पार्ट में मैंने बहुत ही डिटेल से समझाया है। तो यहाँ पे मैं जल्दी से आपको पहले ग्राफ खींच लूँ, उसके बाद हम लोग मिनिमाइज और मैक्सिमाइज के बारे में अच्छे से बात करते हैं। तो ये हो गया हमारा एक्सिस। ओके, ये हम लोग एक्सिस ले लिए, ये हमारा एक्स, ये एक्स डैश और ये वाई, ये वाई डैश। मैंने पहले ही बताया था मैं नीचे दोनों तरफ ज़्यादा से ज़्यादा प्लेस, ज़्यादा से ज़्यादा जगह क्यों नहीं ले रहा हूँ, क्यों, क्योंकि हम लोग जानते हैं यहाँ पे x is greater than equal to zero और y is greater than equal to zero आ गया। इसका मतलब सेकेंड, थर्ड और फोर्थ का तो बात करना ही करना नहीं है। ओके, सिर्फ हमें फर्स्ट से काम है। चलिए यहाँ पे हम देखते हैं क्या क्या हो जाएगा। हम अपना मान देखते हैं, जो वैल्यू है हमारा साठ तक जा रहा है। आप इसमें दस दस का रेशियो ले लीजिए, सबसे आसानी रहेगा। ये हो गया हमारा जीरो, यहाँ पे हो गया हमारा दस, ये हो गया हमारा बीस, ये हो गया हमारा तीस, चालीस, पचास, साठ, ओके। ऊपर आ जाते हैं, यहाँ पे हो गया दस, इधर हो गया बीस, यहाँ पे हो गया तीस, यहाँ पे हो गया चालीस, यहाँ पे हो गया पचास और ये हो गया साठ, सत्तर, ऐसे करके आगे बढ़ जाएगा, ओके। चलिए, तो हमने टेन टेन का लिया है, टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी इस तरह से हम लोगों ने ले लिए। अब यहाँ पे देखते हैं हम लोग का क्या काम है, तो ग्राफ बना। तो सबसे पहला एक्स जीरो है तो वाई ट्वेंटी है, एक्स जीरो है तो वाई ट्वेंटी यानी कि कौन हुआ है, ये हुआ। एक्स जीरो है तो वाई का वैल्यू ट्वेंटी है। चलो हो गया, आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट में बढ़ते हैं, एक्स सिक्सटी है तो वाई जीरो है, एक्स सिक्सटी है तो वाई जीरो है, मीन्स ये वाला पॉइंट हो गया हमारा सिक्सटी कोमा जीरो। अब क्या करना है, तो सिंपल हम लोग क्या करते हैं, तो इनको मिला देते हैं। तो चलो मिला देते हैं, सिंपली हम इन दोनों को मिला देते हैं। ये हो गया, इधर तक जा रहा है और इसको ऊपर तक यहाँ भी कर देते हैं। ये हमारा ग्राफ हो गया। इसका नाम दे दो क्या है, तो x plus three y, x plus three y is equal to sixty. चलो एक का काम हो गया, आगे बढ़ते हैं। सेकंड लेते हैं x plus y is equal to ten का, x plus y is equal to ten, x zero है तो वाई टेन, एक्स जीरो है तो वाई टेन मीन्स कौन, ये ये हो गया जीरो कोमा टेन, ओके। चलो अच्छा, एक्स टेन है तो वाई जीरो है, एक्स टेन है तो वाई जीरो है, मीन्स ये एक्स टेन है तो वाई जीरो है। देखेंगे, ध्यान देंगे ये दोनों कैसे ग्राफ बन रहा है, तो ये दोनों इधर से जा रहा है, इन दोनों को मिला दिया जाए अगर तो ऐसे जाएगा, ओके। इसको ऊपर से यानी कि ले लिया जाए तो कुछ इस प्रकार से, ओके। तो ये हो गया। देखो ये दोनों इधर कहीं कटेगा, ओके, इस हिसाब से ये कट रहा है, लेकिन इधर से तो हमको कोई लेना देना नहीं है। ये तो पहले ही क्लियर हो गया कि भाई इसमें कोई काम नहीं करना है, तो ये तीन को तो छोड़ ही दो, ओके। डिटेल्स में मैं पहले समझा दिया हुआ है, आप पहले का पार्ट देख सकते हैं। चलिए यहाँ पर क्या हो गया, x plus y is equal to ten. अब आगे बढ़ते हैं, अब कौन सा है, तो अब ये दोनों का तो जो मेन काम था वो हम बना चुके हैं, अब इन तीनों का, ओके। चलो x is less than equal to y का मतलब क्या, हमें किसका ग्राफ बनाना है, तो हमें सबसे पहले ग्राफ किसका चाहिए, तो x is equal to y का ग्राफ चाहिए। किसका, x is equal to y, x is equal to y का ग्राफ क्या हो गया, सिंपल, अगर x जीरो है तो y भी जीरो होगा, अगर x दस है तो y भी दस होगा, अगर x बीस है तो y भी बीस होगा, x तीस है तो y भी तीस, मीन्स जीरो जीरो ये, दस दस ये, बीस बीस, इस तरह से यानी कि इसका जो ग्राफ जाएगा वो आपका ओरिजिन से होते हुए एकदम स्ट्रेट ऐसे होते हुए गुजरेगा, okay. X is equal to y का ग्राफ बिल्कुल ऐसे हो जाएगा। इसको हम लिख देते हैं x is equal to y। अब हम लोग को क्या करना है, x is greater than equal to zero, y is greater than equal to zero, आपको पता है, ये सिर्फ हमें बता दिया, इसका हो गया इस साइड और इसका हो गया ऊपर। चलो अब हमें ड्रॉ करना है, कलर करना है। उससे पहले मैंने सबसे बेस्ट तरीका आपको क्या हमेशा से कहा है कि आप एक काम करोगे, सीधे आप रफ में आओगे, रफ में आके आप उसका चेक करोगे कि कैसे कैसे क्या होता है। तो चलो जल्दी से हम एक रफ में तैयार करते हैं। ये हो गया हमारा एक्सिस ऐसे है, चलो एक वो जाता है बीच में से ऐसे, बिल्कुल ठीक है, ये किसका है, तो x is equal to Y का। उसके बाद क्या है, तो देख रहे हैं कि एक ऊपर से कुछ इस प्रकार से जा रहा है ऐसे होते हुए। चलो ये किसका है, तो x plus three y is equal to sixty. ये कि यहाँ पे हम कलर करेंगे, डिसाइड करके यहाँ पे फाइनल काम कर देंगे, ओके। उसके बाद क्या है, तो उसके बाद एक इस प्रकार से कुछ जा रहा है। चलिए काम हो गया। ये किसका है, तो x plus y is equal to ten. अब हम लोग को डिसाइड करना है कि कौन से पार्ट को, किस पार्ट को हम लोग कलर करेंगे, वो हमारा सबसे मेन चीज़ है। चलो फोकस करते हैं, ऊपर आइए, जीरो रखें, यहाँ पे जीरो रखें, ये कह रहा है जीरो प्लस जीरो, वाई को जीरो रखें तो थ्री में मल्टीप्लाई हो जीरो हो गया ना, तो जीरो प्लस जीरो यानी कि जीरो, ध्यान देंगे जीरो साठ से छोटा है, ये बात यहाँ पे लिखते हैं। चलो यहाँ पे देखो, जीरो साठ से छोटा है, ये बात सत्य है कि असत्य है? जीरो साठ से छोटा है, सत्य है या असत्य है? बिल्कुल सत्य है, ये ट्रू है, ओके। जब ये ट्रू है तो क्या हो जाएगा, जीरो की तरफ घूम जाएगा। कौन है एक्स प्लस थ्री वाई का ग्राफ, एक्स प्लस थ्री वाई का ग्राफ यह है। जीरो कहाँ होता है, तो जीरो यहाँ पे है, ओके। तो जीरो की तरफ ये घूम जाएगा। सत्य होता है तो जीरो की तरफ हो जाता है, सत्य असत्य होता है तो जीरो के विपरीत जाता है। मैंने डिटेल्स बता दिया है पहले, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं। अब क्या है, फिर यहाँ जीरो रखे, यहाँ जीरो रखे, जीरो प्लस जीरो, जीरो बड़ा है दस से, क्या जीरो बड़ा है दस से? ये बात सत्य है कि असत्य है? जीरो बड़ा है दस से, ये बात सत्य है कि असत्य है? ये बात असत्य है, ये बात गलत है, ये फॉल्स है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये उल्टा हो जाएगा, जीरो के उल्टा। तो ये ग्राफ था एक्स प्लस वाई का, तो जीरो नीचे था, तो क्योंकि ये असत्य हो गया तो जीरो के उल्टा साइड में जाएगा। उल्टा साइड मतलब ये अब जीरो से उल्टा भागेगा, इधर की तरफ भागा, ये इधर की तरफ गया। चलो उसके बाद अब x is equal to y, x is equal to y, x is equal to y means अब ये हमारा simple x is equal to y में हमारा क्या हो जाएगा। अब इसमें अगर हम इसको मान लीजिए कि आप इस साइड लेके आते हैं, चाहे यहाँ पे भी देखते हैं जीरो बराबर है जीरो के, जीरो बराबर है जीरो के, कोई भी दिक्कत नहीं होगा हमारा, okay. X is equal to Y वाला सिंपल हमारा किस एरिया साइड में जा रहा है, तो सिंपली ये हमारा अप साइड हो गया, ओके, इसमें कोई टेंशन नहीं है। अब ये दोनों जो हैं मेन, ये दोनों जो हैं कौन, x is greater than equal to zero, y is greater than equal to zero. मैंने पहले ही कर दिया। ये क्या कहता है, तो ये सिंपली एक ही बात कहता है हम लोग से। क्या कहता है हम लोग से, सिर्फ एक बात कहता है। वो क्या है, वो कहता है कि ना इसमें होगा, ना इसमें होगा, ना इसमें होगा, जो भी होगा फर्स्ट में होगा। चलो x is greater than equal to y और y x is greater than equal to zero और y is greater than equal to zero का अर्थ सिर्फ इतना ही है कि ना इसमें सोचना है, ना इसमें सोचना है, ना इसमें, सिर्फ इसमें सोचना है। चलो अब ध्यान से देखना कैसे कलर करते हैं, मैंने उसमें सिखाया था। मेन पार्ट यही है, यहीं से फिर मैं आराम से चलता हूँ, यहाँ पे ध्यान से समझना।
ये जो डंडा है, ध्यान से देखो, ये जो डंडा आ रहा है, ये एक्स प्लस वाई वाला, ये पहले ही कह रहा है कि ऊपर जाना है, नीचे के बारे में सोचना भी नहीं है। ओके, सोचना भी नहीं। सबसे पहले तो ये कह दिया इस क्वाड्रेंट से बाहर नहीं जाना है, तो चलो ये बाउंड्री सब खत्म हो चुका है, चाहो तो आप इन सबको मिटा दो, सब बाउंड्री खत्म है। अब देखो नीचे नहीं सोचना है, काट दो, गुना का चिन्ह बना दो, इससे क्या होगा, क्रॉस, आप क्रॉस का सिंबल दे दो, इससे आपको समझ में आएगा कि ये पार्ट नहीं लेना है। ओके चलो, अच्छा इन दोनों, इन दोनों का कहना है ये डंडा जो एक्स प्लस थ्री वाई का जा रहा है कि सिर्फ नीचे हो सकता है, ऊपर हो ही नहीं सकता है, ऊपर हो ही नहीं सकता है कि मतलब इसके इधर का एरिया अब लेना भी नहीं है। चलो अब क्या बच गया, अब हमारे पास दो एरिया बच गए, एक ये और एक ये। अब इन दोनों में डिसाइड करना है कि इन दोनों में कौन होगा। अब ध्यान देना, ये जो डंडा है हमारा, देखो तो ये, ये जो डंडा है ये क्या कह रहा है, तो ये हमारा डंडा कह रहा है कि नीचे नहीं आना है। क्या, तो नीचे नहीं आना है, नीचे नहीं आना है का मतलब नीचे कौन सा है, ये पार्ट खत्म। तो अब एक ही पार्ट बच गया, कौन, ये, इसका मतलब इसका कलर कौन होगा, ये। तो यहाँ से देखें और सीधे आके यहाँ पे अप्लाई कर दिया, हमारा कलर कौन सा हो रहा है, ये पार्ट हो रहा है। ओके, ये हमारा कलर हो गया, तो ये हो गया हमारा ग्राफ। अब यहाँ तक तो हम बना लिए। अब हमें क्या करना है, तो मिनिमाइज और मैक्सिमाइज करना है, यानी कि न्यूनतीकरण और अधिकतम, इनका मान निकालना है, न्यूनतम और अधिकतम। तो अब यहाँ से हम क्या करते हैं, तो हमारे पास एक ही रास्ता होता है कि सबसे पहले ये पॉइंट डिसाइड कर लें, ये पॉइंट डिसाइड कर लें, ये सब तो दिख ही रहा है। इसके क्या करते हैं, क्योंकि ये परिबद्ध है, ये चारों तरफ से बाउंडेड है ये इसमें, तो इसका क्या करते हैं, तो इनके सभी सीमाएं जो भी कॉर्नर है, जो कोनिए हैं इनके, जो कोना में जो जो हैं, उन सबके पॉइंट्स को हम लोग लेते हैं। तो चलो देखते हैं, यहाँ पे तो जीरो है, ये टेन जीरो है, क्लियर है। यहाँ पे जीरो कोमा टेन हो जाएगा, क्लियर है। यहाँ पे जीरो कोमा ट्वेंटी हो जाएगा, क्लियर है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। इस वाले को मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये तो जीरो कोमा टेन है, यहाँ पे भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अब क्या है, क्यों जब आप ग्राफ में बनाएंगे तो ये एग्जैक्ट कटेगा, आप वहाँ से देख के आराम से लिख सकते हैं। पर मैंने जैसे फिर कहा कि ये हम वाइट बोर्ड पर लिए हैं तो हम नहीं जानते, हम अंतर्यामी नहीं हैं, हम ऐसे नहीं बताएंगे कि यहाँ पे क्या है, तो हम लोग चेक करेंगे। कैसे चेक करेंगे, तो हमारे पास सिंपल से देखना है कि ये एक इक्वेशन है, एक यहाँ पे कट रहा है किसे किसे, एक ये जा रहा है, एक ये जा रहा है, यानी कि कौन दोनों इक्वेशन, यहाँ पे ध्यान दो, x plus three y is equal to sixty, x plus three y is equal to sixty, और एक कौन सा है हमारा, कौन इसको काट रहा है यहाँ पे देखो तो x is equal to y, x is equal to y, तो x plus three y is equal to sixty में अब यहाँ पे x और y दोनों इक्वल है, तो सिंपली यहाँ पे y रख दो, तो y plus three y, four y is equal to sixty, तो फिफ्टीन हो गया, और इसका मान अगर फिफ्टीन हो गया तो एक्स और वाई दोनों इक्वल है, यानी कि ये पॉइंट हमारा किसका हो गया, फिफ्टीन कोमा फिफ्टीन। आप इसको आराम से लिख के हल कर लेना, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे, यहाँ पे डिसाइड करना है, तो यहाँ पे फिर देखो, यहाँ पे x plus y is equal to ten है, x plus y is equal to ten है, और ये क्या हो रहा है, तो ये दोनों कट रहा है। तो यहाँ पे फोकस करेंगे कि ये दोनों किस पे कट रहा है, ये दोनों किस पे कट रहा है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि एक x plus y is equal to ten और x, x is equal to y. अब इन दोनों पे हमें फोकस करना है। तो यहाँ पे एक्स और वाई दोनों इक्वल है, मान लो यहाँ पे एक्स लिख देते हैं, तो एक्स लिख देते हैं तो two x is equal to ten यानी फाइव, यानी कि यहाँ पे हो गया फाइव कोमा फाइव। चलो ठीक है, ठीक से लिखते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब क्या करना है, तो मैंने आपको पहले ही बताया, इन सब का नाम कर दो, जैसे बाउंड्री सबका नामकरण कर दो। मान लो जैसे ये हो गया ए, ये वाला ए हो गया, इसको हम मान लेते हैं बी, इसको हम मान लेते हैं सी और इसको मान लेते हैं डी, ये हमारा डी हो गया। चलो अब इन सबको यहाँ पे लिख देते हैं, पहले हिसाब से मैं आपको लिख देता हूँ। ए हमारा कितना है, तो ए हो गया जीरो कोमा टेन, बी कितना है हमारा, तो बी हो गया हमारा फाइव कोमा फाइव, सी कितना है, तो सी हो गया फिफ्टीन कोमा फिफ्टीन, और डी कितना है हमारा, तो डी हो गया हमारा, डी कहाँ गया, यहाँ पे जीरो कोमा ट्वेंटी। अब हम क्या करते हैं, आपको पता है, हाँ क्या करते हैं, तो सभी पॉइंट्स पे हम इनका वैल्यू चेक करेंगे, किसमें रख के, जेड के में, three x plus nine y में। एक्स की जगह पे फर्स्ट वाला वर्क करेगा, वाई की जगह पे सेकंड। ये आप जानते हैं कि पहला एक्स होता है, सेकंड वाला वाई होता है। तो चलो इसमें पुट करते हैं, तो पहले चेक करते हैं eight zero comma ten, zero comma ten पे सबसे पहले हम चेक करते हैं इसका जेड इज इक्वल टू क्या हो जाएगा। चलो यहाँ पे ये हटा दो, छोड़ो। एट जीरो कोमा टेन पे सबसे पहले चेक करते हैं जेड इज इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा थ्री इंटू जीरो, यानी कि सिंपली चलो यहाँ पे लिख दो three into zero plus nine into ten, ये कितना हो गया, जीरो खत्म दस नब्बे, ओके नाइन्टी हो गया हमारा। चलो एक वैल्यू हमारा मिल गया नाइन्टी। आगे बढ़ते हैं, एट आप किस पे चेक कर लें, फाइव कोमा फाइव पे, जेड इज इक्वल टू इसका वैल्यू चेक करते हैं कितना है, तो three into five plus nine into five, ये हो गया पंद्रह पैंतालीस, यानी कि ये हो गया साठ, यानी कि सिक्सटी। चलो ओके आगे बढ़ते हैं। एट अब कौन है थर्ड वाला, फिफ्टीन कोमा फिफ्टीन, तो इस पे चेक करते हैं, ये हो गया three into fifteen okay plus nine into fifteen. क्या कर रहे हैं हम लोग, तो एक्स और वाई का वैल्यू इसमें रख रहे हैं, किसमें, जेड में, ओके। एक्स और वाई का वैल्यू, एक्स की जगह पे जो है पंद्रह, वाई की जगह पे पंद्रह, यही सब हम रख रहे हैं, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं, तो ये कितना हो गया पैंतालीस और एक सौ पैंतीस, चालीस, यानी कि ये हो गया एक सौ अस्सी, ओके वन एटी, ओके वन एटी। आगे बढ़ते हैं, एक और रह गया हमारा, आ, किसको यहाँ पे चेक कर लेते हैं, एट कौन सा बच गया, जीरो कोमा twenty, Z is equal to कितना हो जाएगा, तो थ्री इंटू जीरो प्लस कितना है नाइन इंटू ट्वेंटी, तो ये टोटल वैल्यू कितना हो गया, ये जीरो खत्म, नौ दूना अट्ठारह यानी कि एक सौ अस्सी। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखें, अगर हम ध्यान से देखते हैं तो हमें क्या, ए, अगर सिर्फ एक कोई पूछा होता, मिनिमम पूछा होता तो हमारे पास आंसर है इसमें से कौन सबसे कम है तो सिक्सटी। अगर सिर्फ मैक्सिमम पूछता तो मैक्सिमम में क्या प्रॉब्लम है कि मैक्सिमम में हमारे पास दो वैल्यू मिल गए, मतलब दोनों इक्वल हो गए हैं। देखो तो वन एटी यहाँ पे भी आ गया, वन एटी यहाँ पे भी आ गया, दोनों के दोनों इक्वल हो गए हैं। इसका मतलब इसका मैक्सिमम का दो वैल्यू हो गया। ओके, दोनों पॉइंट होंगे जीरो कोमा ट्वेंटी और फिफ्टीन कोमा फिफ्टीन, यानी कि दोनों ही दोनों इसके मैक्सिमम पॉइंट होंगे। तो अंत में हम लोग फाइनल यहाँ पे आंसर कहीं पे लिख देते हैं, जैसे कि, अ, मान लीजिए यहाँ पे लिख देते हैं। ओके, देखो यहाँ पे लास्ट में हम लिख देंगे अतः, हम्म, कौन सा था बिंदु, सबसे पहले कम किस में मिला है तो फाइव कोमा फाइव पे, और फाइव कोमा फाइव का नाम हमने क्या दिया बी, अतः बिंदु बी फाइव कोमा फाइव पर जेड का मिन-, मिनिमम वैल्यू या न्यूनतम मान, न्यूनतम मान साठ है, सिक्सटी है। ठीक है, इसका मिनिमम वैल्यू मिल गया सिक्सटी। अब क्या है मैक्सिमम के लिए, फिर और बिंदु दोनों का नाम दे दो, कौन कौन है, आ, तो एक है फिफ्टीन कोमा फिफ्टीन, सी और डी दोनों हो गया है। ओके, सी और डी दोनों हो गया, C fifteen comma fifteen and D वो कितना है जीरो कोमा ट्वेंटी। ठीक है, इन दोनों पर जेड का अधिकतम मान कितना है बराबर एक सौ अस्सी आंसर। ठीक है, यानी कि हमारा बिंदु निकल गया है। इसी तरह से हम इनका वैल्यू दिखाते हैं। देखिए ये ग्राफ कोई बहुत ज़्यादा टफ नहीं होता है, बहुत आसान होते हैं, बहुत आसानी से ये बन जाते हैं। तो ये क्वेश्चन दो, क्वेश्चन नंबर दो हो गया जो आपके लिए बहुत VVI है। इसका एक और मैं क्वेश्चन लूँगा जो कि ओपन एक मैं बनाऊंगा अगले पार्ट में, इसका ओपन, ओपन होगा वो। अभी तक मैंने दोनों जो क्वेश्चन लिया है वो बाउंडेड हो गए हैं। अब अनबाउंडेड का कैसा होता है वो मैं आपको अगले पार्ट में दिखाऊंगा। तो ये आप लोग ध्यान से इसको प्रैक्टिस करिए, आसानी से बनाइए। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये आसानी से समझ में आ गया होगा। आप लोग इस पर प्रैक्टिस करिए और सबसे अच्छी बात ये होगी कि आप लोग पहले के पार्ट्स भी जाकर ध्यान से देख लीजिए ताकि ये और डिटेल से समझ में आएगा। मैंने जीरो से शुरू किया था पिछले पार्ट्स में। ओके, तो आप इसे ध्यान से देखें और अपने सभी दोस्तों को भी शेयर करें जिनको इसमें प्रॉब्लम है, क्योंकि ये पाँच नंबर को आप पे पूछेंगे, पाँच नंबर आपको ये देगा ये क्वेश्चन, तो बहुत मायने रखता है। तो यहाँ तक आप लोग वीडियो देखिए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग इसे जल्द से सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इसे शेयर भी अपने दोस्तों तक करिएगा। ओके, जय हिंद, जय भारत।